रूस ने दावग किया है कि उसकी COVID-19 वैक्सिन अंतरिम आकड़ों में बान में प्रतिशत तक प्रभावी साबित हुई है। कि इंद्र सरकार ने कुछ दिन पहले ही कहा था कि देश के सभी लोगों को कोरोना वैक्सिन उपलब्द करवाई जाएगी। शडीर की सेल्स कोरोना वैरस को बढ़ाने वाली प्रोटीन की कोपीज बना लेती है जो प्रतिरोधक शमता को कोरोना वैरस प्रोटीन पर हमला करने पर संकेत देती है। कई तरह की ऐसी ही वैक्सिन अन्य विमारियों के लिए भी बनाई जा रही है लेकिन कोई भी अभी तक अप्रूव नहीं हो पाई है। 10 कंपनिया है वैक्सिन की रेस में। अमेरिका की दो कंपनियों का बड़ा दावा अमेरिका की दवा निर्माता कंपनी मौजणा और फाईजर ने अपनी कोरोना वैक्सिन के सबसे सटी होने का दावा किया। मौजणा ने सौमबार को घोशना की थी कि उसकी वैक्सिन 94.5% तक प्रभाव कारी है। वहीं फाईजर ने अपनी वैक्सिन के 90% तक असरदार होने का दावा किया था। ये दो MRNA वैक्सिन, COVID-19 वैक्सिन की रेश में सबसे आगे चल रही है और ये ट्राइल के तीसरे फेज में हैं। अगर सब ठीक रहा तो एजनसियों की इजाज़त के बाद दिसंबर में वैक्सिन लोगों को दी जा सकती है। अगर आपको ये रिपोर्ट पसंद आई तो से लाइक और शेक करें साथ ही अपने व्यूज हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। डेली स्रेंडिंग नीज की रिपोर्ट सब्सक्राइब करें हमारा चैनल ऐसी ही लेटस्ट और इंट्रस्टिंग नीज के लिए।